कहा राजा भोज, कहा गंगू फेस्बुक पर पूर्व मेर चंदर शेकर अगरवाल द्वारा की गई ये पोस्ट इंदिनो सुर्ख्यों पर है वही इस पोस्ट को लेकर आब एक नया विवाद खड़ा हो गया है तेली समाज ने पोस्ट का विरोज जताते वे जिले के रंदीर वर्मा चौफ पर पूर्व मेर चंदर शेकर अगरवाल का पुतला पुका पुतला दहन कारेकरम का नरेतित्व कर रहे अखिल भारतिय तेली महासबा के जिला अध्यक जगजी शाओ उन्हें कहा कि एक पूर्व मेर चंदर शेकर अगरवाल के द्वारा इस तरह का पोस्ट किया जाना उन्हें शोभा नहीं देता है राजा भोज और गंगु तेली की बात कहकर उन्होंने एक तरह से गरीबों का मजाक उड़ाया है इस तरह से उनके द्वारा नीचा दिखाने का काम किया गया है उन्होंने कहा कि आज जो मेर अपने आपको राजा बता रहे हैं वो तेली जाती के आशिरवात से ही निगम में मेर के पदपर काबिज हुए थे उन्होंने कहा कि आने वाले निगम चुनाव में तेली जाती के लोग उन्हें बखुबी सबक सिखाने का काम करेगी तो निगम चुनाव जाओध का कि लोगी बखलेगी याई क्यार्या खजस करूक फिख महार आप्ने की बखलेगी जाती कि अन्हेस क हो और फन्हेसे जाते पारिवा असोचे क्योंकि वो एक परिष्टित प्रक्तिते हैं और हाई उनके मुझ से ऐसे असुगनियों बाद सुभा नहीं देती हैं वो जो गंगु तेली राजा भोजवालबाद किया तो करीबों का तेली जाती का खासका के मजा कुड़ा हैं वो उनने नी नीच्चा देखाने के काज किये हैं यही कारण है उनका भावना आज पुझागर हुई हैं क्योंकि वो ागण निगम में रहते पर कोई गरीब के हीत के बारे मुम कभी ने सोचे वो तरह तरह का टेक्स उन पर लागू कर करीबों का खुँप खुच उषूसने पने हैं और आने वाले चुना में तेली जाती और गरीब गुर्वा के लोग उन्हें इस बात का बहुत खुबी उन्हें मजा सिखाएगी और उन्हें भूगतना पड़ेगा तेली समाज के असमिता पर चोट है और यह कभी तेली समाज बरदास नहीं करेगी और उन्होंने हमें तो बहुत ही आश्चाज लगता है कि धनबार निगर निगम का पर्थम भ्यक्ति जो प्रोटोकॉल में डीसी से भी उपर आते हैं और इस तरह का मतलब घिनोना बयान देत कर दें और जातिवादी टिपनि करते हैं यह इस तरह का बयान तो लोकतंतर के लिए खत्रा है और इनका जो लगतंतर द्रिश्टी देखते हैं नीच सोच रखते हैं मतलब कि नीचा द्रिश्टी से देखते हैं यह नहीं चलने वाली है लोगतंत्र है लोगतंत्र में कोई किसी से उपर नहीं है और ताना साहिद मेर साहब के नहीं चलेगी यह जनता सब देख रही है और उनका विरोध में जो है समाज उतला फुका है यह जरूरी था इसलिए कि उन्होंने लोगतंत्र हैं और लोगतंत्र में जो भी जनप्रतिनिधी होते हैं सबों का होते हैं ना किसी धर्म का होते हैं ना समुदाय का होते हैं ना घरीव अमीर का होते हैं वो हर किसी को भलाई के लिए जनप्रतिनिधी हो इस तरह का प्रतिनीदी कैसे चूनकर आ जाते हैं इस पर चुनाओं पर बिल्कुल इस तरह का सोच वाले तो एकदम बिल्कुल नहीं आना चाहिए यहीं जनता से अपिल करूंगा और जनता भी देख रही है जनता भी समझदार हो चुकी है धन्बाइ भारत की जनता जो है बनी जनता में भारत की जनता की किंती आती है उसमें को इलैंचल जो है वालाजुनितिक से लेकर के अर्थिक से लेकर के हर छेत्र में जो अपना योगदान देता है यहां के जनता की तो चाहना बहुत ही अलग है यहां का जनता बहुत बुद्धी जीवी है और समय आने पर इस तरह का मेर कर जरूश हो आप भी बीजेपी से हैं किसी ज्याति पर टिप निकरना है उचीत है। किसी को हग नहीं बनता है, किसी को लोगतंत्र को बरबाद करने पड़े हुए है। और जो है किसी का हक नहीं बनता है, इसे आदमी पर मैं क्या बोलूँ, इनकी समयदारी को जो है जलक रहा है, इनकी किसनी समयदारी है, आप देखिए, आप देखिए, इस तरह के टिपनी करने वाले कैसा हो सकते हैं, ये क्या खाट दिकास करेंगें, इस तरह के टिपनी करने लोग की मानसिकता फिर्व अपने स्वार्थ के लिए हो सकती है जन समाज के लिए नहीं हो सकती है कि अखिर क्या कारण रहा होगा किसी जाती पटिद निकरना निकल गई यह इसका मतलब है यहां की लोकल बनियां जो भी हो या पिछड़ा वर्ग जो भी है उसको नीच दृष से बता एक क्या ऐसे नेता को पार्टी विल्कुल नहीं ऐसे नेता को चाहिए जो बाद करें गरीव अमीर का बात करें में भी जब OBC मोर्चा का जिला धक्ता, भाजबाटा तो हमारे साथ ही शडेयंत्र किये हैं पार्टी से निकालने के लिए यह चुत्थी बनवा दिया थे और हमें हमारे साथ में प्रतारिद किये हैं क्यों? कि मैं लोकल बनिया हूं मैं लोकल ओविशी का निफ्तरुत करता हूं सुचा इक कैसे बन गया इन्होंने इनमें जो बहुत बड़ा बहुत बड़ा भेद भाव है और यह नहीं चलेगी और जो है जब मैं ओविशी का जिलाद देखता जमेंके एक बाद चेमबर गया था पढ का राज नहीं होते इंगे चेमबर में बोला क्योंकि ओविशी ही जो आपको इतना बड़ा सम्मान दिला या आप इस तरह से मेरे को विशी काम नेता है मेरा अपमान मतलब पूरा विशी समाथ का अपमान है उस पर जो है जनता लोग जो उनसे काम कराने के लिए वह भी सोच का मान सीथा जो है दसाता है कि यह रुडिवादी सोचका है ताना साई सोचका है और सब दिला से गरीब हो दलीत हो पिछडा हो उच्छ हो बर्ग हो निम्न हो सब को किसी जाती धर्म समधायख हो सब को एक माला में पिरो करके अब देश को लोकतंतर को मजबूत करने का काम करने हैं नहीं सब करते रहें, एसलिए मुष्णता से भी अपल करता हूँ, इस niż थे फिस्त मे को पचैनिये, क्वालिटी ओवन फ्रेश जो बच्चों की सिहत से करें प्यार वो क्वालिटी ब्रेट से कैसे करें कार हमारा पता है आरा मोड रेलवे गेट नमबर एक धनबाद मुबाइल नमबर 7004067